हमारे साथ भारत के दो सबसे अनदेखे स्थलों Auli और Sissu की दृश्य सुंदर यात्रा में शामिल हों। सांस लेने वाले नज़ारों, अद्वितीय स्थानीय संस्कृतियों और एक कड़े मुकाबले के लिए तैयार हो जाएं, जो आपको अपने बैग पैक करने और खोजने के लिए प्रेरित करेगा। अगर आपको हमारा काम और सामग्री पसंद है तो कृपया लाइक बटन दबाना न भूलें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ साझा करें। नमस्ते सभी लोगों, हमारे चैनल पर फिर से आपका स्वागत है। आज हम आपको भारत के दो अनूठे और कम जाने माने स्वर्गों Auli और Sissu में बेमिसाल यात्रा पर ले जा रहे हैं। तो कमर कस लीजिए और चलते हैं शुरू। uttarakhand के उत्तरी राज्य में स्थित Auli अपनी चमकती हुई ढलानों और ओक से घिरे हुए परिदृश्य के लिए जानी जाती है। एक हिमालयी आश्चर्य स्थल है, लेकिन यह केवल शीतकालीन खेलों के लिए नहीं है। गर्मियों के आने पर ये श्रृंखलाएं हरियाली और जीवंत वनस्पति के विस्फोट से जीवंत हो जाती हैं। जैसे ही गर्मियों के आगमन के साथ बर्फ पिघलने लगती है, Auli एक पूरी तरह से अलग रूप में परिवर्तित हो जाती है। उसकी कठिन सर्दी की सफेदी विस्तृत विविध रंगों की ओर हठात झुकती है। घाटियां, पहाड़ और बाग हरे फूटते पैरों और खिलते फूलों के हल्के रंगों से भर जाते हैं। यह परिवर्तन केवल नाटकीय ही नहीं है, बल्कि पूरी तरह से अलौकिक है, जो Auli को प्रकृति प्रेमियों के लिए स्वर्ग बना देता है। फूलने वाले वनस्पतियों के अलावा Auli में विविध प्रकार के जीव जंतु भी पाए जाते हैं। जानवर अपने शीतकालीन मद को छोड़कर समृद्ध हरी भूमि पर अपनी मोहक हरकतों के साथ दिखाई देते हैं। पक्षी अपने प्रवास से लौटते हैं, अपने जीवंत पंखों से आकाश को रंगीन करते हैं और अपनी चहचहाहट के कोरस के साथ हवा को भरते हैं। यहाँ की गर्मियां भी Auli में तापमान संयमित रहता है। इसे मैदानी क्षेत्रों की जलती गर्मी से बचने के लिए अद्वितीय झोंका बनाता है। इसके अलावा गर्मी में कई सैर सपाट ट्रैक खुल जाते हैं, जो सर्दियों की बर्फ के नीचे छिपे हुए बेहतरीन विचार और परिदृश्यों को प्रकट करते हैं। इस प्रकार Auli सिर्फ एक सर्दियों की खेल गंतव्य स्थल नहीं है, बल्कि यह एक वर्ष भर का आश्रय है, जो प्रत्येक मौसम में पूरी तरह से अलग लेकिन समान रूप से मोहक दृश्य प्रदान करता है। इस प्रकार उत्साही यात्रियों और साहसिक उत्साहियों को हर मौसम साल भर यह भारत के उत्तरी आश्चर्य स्थल में सुंदरता और रोमांच मिल सकता है। इसी बीच हिमाचल प्रदेश की लाहौल घाटी में आस्थित है सुंदर गांव Sissu. इस क्षेत्र में लोकप्रिय स्थलों की तुलना में अक्सर अनदेखा जाता है। Sissu हरे भरे मैदानों, क्रिस्टलिन जल निकायों और अव्याप्त शांति से परिभाषित होता है। हम इस शांत दृश्य में अपनी यात्रा को और आगे बढ़ाते हैं। हम टेरेसड खेतों से होकर वन्य पुष्पों की कालीन को पार करते हैं। मेहनती निवासियों द्वारा पसीने और प्यार से संवरे गए इन खेतों से एक आकर्षक रंगों की तछपी प्रस्तुत होती है, जो बर्फीली चोटियों के सुंदर पृष्ठभूमि के साथ समझौता करती है।
रास्ते के हर मोड़ पर आपका स्वागत अतुल्य प्राकृतिक सौंदर्य की अनुपम दुनिया से होता है, जो शिमला की ताज की छुपी हुई मणि को बनाती है। शहर की हलचल से अनछुई Sissu के निवासी सादगीपूर्ण फिर भी संतोषजनक जीवन बिताते हैं। उनके दिन प्रकृति की कोमलता से भरे होते हैं, शांतिपूर्वक अपनी झुंड की देखभाल करते हैं या अपने खेतों में काम करते हैं। उनका पर्यावरण के साथ समन्वित सह अस्तित्व उन्हें अन्य से अलग करता है, हमें जीवन, विनम्रता और खुशी की पाठशाला देता है। यहाँ जीवन शुद्ध नदी की ही तरह बहता है, धैर्यपूर्वक फिर भी जीवंत, जिसे मातृ प्रकृति स्वयं ने रचा है। कम चले हुए पथों पर साहसिक यात्रा करें और बीहड़ भूखंड के नीचे अद्भुत झरनों की खोज करें। प्रत्येक कदम के साथ गांव एक सुंदर दृश्य और ध्वनियों का संगीत प्रस्तुत करता है, अछूते प्राकृतिक विश्व की धड़कन की गूंज करता है। इस सबके बीच में शांत Sissu झील गांव की सुंदरता के प्रतीक के रूप में खड़ी है, आसपास के पहाड़ों की शानदारी का प्रतिबिंब करती है। जैसे ही रात घाटी को घेरती है, एक मिलियन तारे स्याहीमय आकाश में झिलमिलाते हैं। उनकी चमकदार रोशनी शांत जल निकायों से टकराकर उजागर होती है। इस अत्यधिक शांति और चैन की स्थिति में आपको Sissu द्वारा गर्मजोशी से गोद में लिए गए सौंदर्य पर विचार करने के अलावा और कुछ नहीं बचता। सांग्रहित सौंदर्य और शांति की खोज में Sissu द्वारा खोली गई महान तमाशा के प्रति बेदमी आदर ही एकमात्र प्रतिक्रिया हो सकती है। अब तुलना का समय है। Auli और Sissu दोनों ही अपनी अनोखी खूबियां लिए हुए हैं। चाहे Auli का स्कीइंग के लिए तैयार परिदृश्य हो या Sissu का शांत छुपा हुआ आभास, दोनों ही बहुत कुछ पेश करते हैं। Auli की पहाड़ियों में वेंचर करते हुए कोई बर्फ से ढकी चोटियों और हरी भरी घास के मैदानों के बीच खुद को पा सकता है, जो स्कीइंग प्रेमियों के लिए उत्तम इलाका प्रस्तुत करता है। दूसरी ओर Sissu एक शांत वातावरण प्रदान करता है उन लोगों के लिए जो शांति की तलाश में हैं, अपने झरनों और गांव के रुस्तमी आकर्षण के साथ। प्रत्येक स्थल अपने विशिष्ट आकर्षणों के साथ यात्रियों की विविध रुचियों को पूरा करता है। Auli में रोमांचक एडवेंचर स्पोर्ट्स से लेकर Sissu के सुंदर गांव की गलियों में शांत चहलकदमी तक, दोनों स्थान हर किसी के लिए आदर्श पलायन प्रस्तुत करते हैं। हम जैसे जैसे इन वीडियोस को बनाना जारी रखते हैं, हमें चलते रहने के लिए आपके सहयोग की जरूरत है। सब्सक्राइब करने के लिए बस एक क्लिक की बात है और याद रखें, यह बिल्कुल मुफ्त है। आइए हम साथ में खोजते रहें।